Welcome to Red Tech channel, a new way to learn.
तो आज हम BASIC PHYSICS में पढ़ेंगे x-ray tube के बारे में। Please watch the previous video before watching this, the link is given in the description. आज हम x-ray tube में Tube current के बारे में पढ़ेंगे। So let's begin. Tube current क्या होता है? Tube current हमारा वो करंट होता है जो इलेक्ट्रॉन जो हमारे होते हैं, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन जो फिलामेंट से टारगेट की तरफ जाते हैं, उसको हम कहते हैं Tube current. टारगेट से मतलब कि फिलामेंट से फ्लो होके एक्सेलरेटेड इलेक्ट्रॉन वो टारगेट को हिट करेंगे और टारगेट से एनोड से हमारा एक्सरे प्रोड्यूस होगा। ये बेसिकली हमारा होता है Tube current. अब जो हमारा इलेक्ट्रॉन जो एमिट होते हैं फिलामेंट की साइड से, हीटेड जो होता है, हीटेड फिलामेंट हो जाता है, उसकी साइड से जो इलेक्ट्रॉन रिलीज़ होते हैं, एमिट होते हैं, उसके बाद एक नेगेटिव क्लाउड बन जाता है, नेगेटिव इलेक्ट्रॉन का क्लाउड फिलामेंट के आसपास, उसको हम बोलते हैं स्पेस चार्ज, जो कि आगे जो फर्दर एमिशन है इलेक्ट्रॉन की और ना हो उसको रोकता है। अब जो हमारे इलेक्ट्रॉन है उनका काम होता है नेगेटिव साइड से पॉजिटिव साइड तक ट्रेवल करना या फ्लो करना, या you can say कह सकते हैं अट्रैक्ट होना नेगेटिव साइड से पॉजिटिव की साइड। और जो हमारा फिलामेंट होता है वो होता है नेगेटिव साइड और हमारा एनोड होता है पॉजिटिव साइड, इसलिए वो नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जाते हैं। अब इसमें आता है एक लो वोल्टेज। अब जो हमारा पोटेंशियल है कई बार इनसफिशिएंट होता है उसको इलेक्ट्रॉन को फिलामेंट से दूर भगाने के लिए, उसको बोलते हैं स्पेशल स्पेस चार्ज लिमिटेड। ठीक है, फिर आता है सैचुरेशन वोल्टेज। वो वोल्टेज होती है पीक वोल्टेज, जिससे कि जिसमें इलेक्ट्रॉन्स फिलामेंट से पुल्ड अवे हो जाते हैं इमीडिएटली। जो सारे इलेक्ट्रॉन एमिटेड हुए हैं, इलेक्ट्रॉन क्लाउड बनाया है, वो एनोड की तरफ मूव हो जाते हैं। उस दौरान हमारा जो x-ray tube current होता है वो होता है मैक्सिमम, इसलिए वो ऐसा कर पाते हैं। जो हमारा Tube current है वो नॉर्मली इंक्रीज होता है, जैसे कि फिलामेंट हीटिंग होगा, हीटिंग बढ़ेगी, इंक्रीज होगी तो Tube current भी इंक्रीज होगा, ये इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। और जो हमारा ट्यूब रेंजेस है वो वन मिली एम्पियर से ट्वेल्व हंड्रेड मिली एम्पियर तक यूज़ होता है। बेसिकली जो हमारा फ्यू एम ए तो फ्लोरोस्कोपी में Tube current यूज़ होता है और फ्यू हंड्रेड एम एज में एम ए वो होता है हमारा रेडियोग्राफी या सी टी में।
तो ये था हमारा tube current. Basically tube current में याद रखने लायक ये बात है कि Tube current वो करंट, वो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन है जो फिलामेंट से टारगेट की तरफ जाते हैं और हिट करते हैं, इसी को हम बोलते हैं tube current. So that's all for this video. Do subscribe if you like and thanks for watching.